केंद्री ये रक्षा मंत्र निर्मला सीतारमन अपने पूरे रंग में दिखाई थी सीतारमन ने विपक्ष को जवाब देते वे कहा कि देश को बार बार 56 इंच का सीना दिखाने की जरूरत नहीं है रक्षा से जुड़े मामलों में जमीनी स्थार पर काम चल रहा है बॉर्डर पर सीस फायर उलंगन की कुछ मामले सामने आ रही है आतंकी घटना अपूई है ऐसे सभी संबंदित मामलों को लेकार रक्षा मंत्रा लेकम भीर है आतंकीयों को फिनिश खरना एक दम एलिमिनेट करना उस तक भी कम सपलता पूर्ण तरीके से हो रही है इसलिए हाँ हो रही है गतना हो रही है बगर यह नहीं है कि हम उसको हैंडल नहीं कर रहे हैं उसके लिए प्लाइन कुछ नहीं है और आक्षन नहीं ले रहे हैं आक्षन दी ले रहे हैं आतंकीयों को इलिमिनेट भी कर रहे हैं और भहुत डामेज होने वाले एसे गत्नाओं को प्रिवेंट भी कर रखे हैं। इसलिए 56 इंचिस वगेरा के जरूर बार बार दिखाने के लिए आवशक्ता नहीं है और इसको रफर करने का आवशक्ता नहीं है। केंडरिय मंत्री सीता रमन ने कहा कि हमारी कोशिश है कि तेश को नुक्सान ना हो। साथ ही युद्ध की स्थिती ना बने। अगर हालात विप्रीद बनते हैं तो सेनाय हर स्थिती से निपटने के लिए तयार है। रक्षा मंत्री ने यहां ग्वालियर एयरफोस स्टेशन का रिरिक्शन किया। इस दौरान साथ ही सुखोई, मिराज, मिक-21 और जगवा जैसे फाइटर विवानों के बारे में बारी कीसी जानकारी ली। शांती और सद्दावना के साथ हम चलें, यूद के रास्ते में नहीं चल रहें, मगर यह बोलते हुए ही में यह आप करूंगी। हर सिट्वेशन के लिए हमारी सैनिक थैयार है, आर्मे तूरे प्रिपैर है और हम हमारी देश के रक्षा दल्बूते से करेंगी। करीब चॉल खंटे तक ग्वालियर एरबेस पर रही देश की रक्षा मंत्री ने उमीड जताए कि अगर सब कुछ शीक रहा तो फ्रांजेसी मिरास की तरहा, आगामी दिनों में राफेल ग्वालियर के एरबेस की शान बच सकता है। National Desk, Total News